हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। आज हम देखेंगे कि जो सदन है संसद के, दोनों सदनों में क्या-क्या अवधि है और क्या-क्या योग्यताएं हैं सदस्यों के लिए। इससे पुराने वाले वीडियो में मैंने डिस्कस किया हुआ है संसद किन से मिलकर बनी है। तो अगर जिन लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखे हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। और ये जितना भी मैटर मैं ले रही हूँ ज़्यादातर सब कुछ Lakshmikant से ही है। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं ये पूरी Lakshmikant की समरी है जो मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। और जिन लोगों ने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं उनको जाकर डिस्क्रिप्शन में देखें तो आपको बहुत आसानी होगी समझने में। मैंने राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, इन सभी के बारे में डिस्कस किया हुआ है, आप वहां जाकर उसे देख सकते हैं। बिना देर किए हुए शुरू करते हैं और rajya sabha की अवधि के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले देखिए, ये हम जानते हैं कि rajya sabha जो सदन है उसको हम किस क्या कहते हैं, उसको कहते हैं उच्च उच्च सदन, और जो Lok Sabha है वो है हमारी निम्न सदन। तो जो Parliament है वो किस तरीके से दो सदनों से मिलकर बनी है और प्लस राष्ट्रपति। क्यों राष्ट्रपति उसका अभिन्न अंग है? क्योंकि बिना राष्ट्रपति की सहमति के या हस्ताक्षर के कोई भी अधिनियम पारित या कानून नहीं बनता है, कानून का रूप नहीं लेता है, तो इसलिए उसको अभिन्न अंग माना जाता है। हालांकि राष्ट्रपति इन दोनों में से किसी का भी सदन नहीं होता है, ना ही वो वहां पर बैठता है। मैंने पुराने वीडियो में आपको सारा कुछ राष्ट्रपति के जब कार्यकाल पढ़ाया था, किस तरीके से वो काम करता है, मैंने सारा कुछ बताया है। और संसद वाले चैप्टर में भी मैंने पूरा समझाया है आपको कि किस तरीके से सदन में राष्ट्रपति काम करता है। तो अगर अवधि की बात करते हैं तो देखते हैं इसमें टाइम कैसे होता है, कैसे मैनेज टाइम होता है। rajya sabha पहली बार उन्नीस सौ बावन में स्थापित की गई थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वन लाइनर क्वेश्चन में एसएससी हो गया, Mppsc हो गया, UPPSC हो गया, कई बार पूछ लिया जाता है कि rajya sabha पहली बार कब बनी थी, कब गठित हुई थी, तो आपको पता होना चाहिए 1952 में पहली बार गठित की गई थी। निरंतर चलने वाली संस्था है। निरंतर का सीधा सा तात्पर्य यही है कि ये कभी भी विघटित नहीं होती है, मतलब rajya sabha कभी भी विघटित नहीं होती है, चाहे सरकारें सत्ता में रहें या फिर वो गिर जाएं, इससे rajya sabha को कोई मतलब नहीं होता है। उसके पीछे रीज़न है, थोड़ा सा अपना लॉजिक लगाइए और समझने की कोशिश कीजिए कि जो सत्ता में सरकार है, सत्ता में जब तक सरकार कोई भी रहती है, जब तक उसके उसको विश्वास प्राप्त होता है उसके मंत्रियों को, या वो सत्ता में बने रहते हैं। लेकिन rajya sabha क्या है, राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, तो राज्यों का जब प्रतिनिधित्व करती है तो ऐसी संस्था कभी भी खत्म नहीं होती है, यानी यह एक स्थायी संस्था है, मतलब एक स्टेबल संस्था है, ये खत्म नहीं होती है, इसका विघटन नहीं होता है। कई बार स्टेटमेंट में क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं, इसीलिए मैं बहुत धीमे धीमे आपको सारी चीज़ें समझाते हुए चल रही हूँ।
स्पेशली जो लोग बिगनर हैं उनको बहुत ध्यान से और बारीकी से चीज़ों को समझने की आवश्यकता होती है, क्योंकि जब भी आप हजारों यूट्यूब वीडियोस पढ़े होंगे और आपको मिलेंगे, मैं ये नहीं कहती कि ये सबसे अच्छा है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आपको बहुत बेहतर दे सकूँ। बहुत जल्दी जल्दी में मेरा समझाने का कोई मकसद नहीं है। आप इसे बहुत इत्मीनान से जहां पर भी आप नोट्स बना रहे हो ज़रूर लिखते जाएं। राज्यसभा से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं आपके अपने जो नोट्स हों उनमें अपनी लैंग्वेज से होना चाहिए। जब आप लिख लेंगे अपने हाथ से आपको एग्जाम के टाइम पर बहुत ही ज़्यादा आसानी होती है और ऐसे क्वेश्चन आप चुटकियों में आसानी से कर जाएंगे। एक तिहाई सदस्य, बात करी जा रही है एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष, ये ऐसे पॉइंट्स हैं, यहीं से क्वेश्चन उठते हैं, दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। ये सीटें चुनाव के द्वारा फिर से भर ली जाती हैं। अभी हम आगे वाले वीडियोस में देखेंगे कि राज्यसभा में चुनाव किस तरीके से होते हैं। अभी सिर्फ हम इतना बताते हैं आपको कि ये दोबारा चुनाव से भर ली जाती हैं। और राष्ट्रपति द्वारा हर तीसरे वर्ष शुरुआत में इनका मनोचयन होता है। सेवानिवृत्त होने वाले जो सदस्य होते हैं वो कितनी बार भी चुनाव लड़ सकते हैं, उनके लिए कोई लिमिट नहीं है कि आप एक बार लड़ चुके, दो बार लड़ चुके तो आप तीसरी बार नहीं लड़ेंगे। जैसे कि अमेरिका के राष्ट्रपति में दो ही बार राष्ट्रपति बन सकता है कोई व्यक्ति, पर यहाँ पर ये चीज़ें ऐसी नहीं है और नामित हो सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये पैराग्राफ आपने अगर सही से समझा है तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से मिले होंगे। संविधान ने राज्यसभा के सदस्यों के लिए पदावधि निर्धारित नहीं की थी, मतलब कि वो कब तक अपने पद पर बने रहेंगे इस बात के लिए निर्धारित नहीं की थी, और राज्यसभा की पदावधि की बात करी जा रही है। तो सदस्यों के लिए पदावधि निर्धारित नहीं की थी, इसे संसद पर छोड़ दिया गया था। इसीलिए हर बार ऐसा किया जाता है कि एक तिहाई सदस्य हर दूसरे साल में निकल जाते हैं। इसी के तहत जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951, यहाँ से अक्सर कर UPSC में क्वेश्चन पूछा जाता है, के आधार पर संसद ने कहा कि राज्यसभा के सदस्यों की पदावधि जो है वो छः साल की होनी चाहिए। कितने साल की होनी चाहिए? छः साल की, और लोकसभा की पाँच साल की। मैं बताती हूँ आपको कैसे याद रखना है ताकि आप भूलेंगे नहीं। अगर आपने एक पॉइंट पकड़ लिया कि राज्यसभा को हम उच्च सदन कहते हैं और लोकसभा को हम निम्न सदन कहते हैं, तो लोकसभा में कम समय और राज्यसभा में ज़्यादा समय। तो आप ऐसे थोड़ा सा अगर कंफ्यूजन होगा ना आपको पाँच और छः में, तो आप थोड़ा जल्दी क्वेश्चन को एलिमिनेट कर लेंगे और आंसर टिक कर लेंगे। वैसे आप जब दो तीन बार पढ़ लेंगे तो आपको वैसे ही याद हो जाएगा। अधिनियम ने भारत के राष्ट्रपति को पहली बार राज्यसभा में चुने गए सदस्यों की पदावधि जो थी उसको कम करने का अधिकार दिया था। पहले बैच में यह तय हुआ कि लॉटरी के आधार पर सदस्यों को सेवानिवृत्त किया जाएगा। भाई है ऐसा कि छः साल की सेवा, छः पहले क्या था कि लॉटरी के सिस्टम पर किया गया, लेकिन फिर बाद में निर्धारित कर दिया कि, कि भाई छः वर्ष के आधार पर ही जिनका छः वर्ष हो चुका होगा वही लोग उसमें रहेंगे, मतलब निकल जाएंगे, बाकी लोग रहेंगे। अदरवाइज हर दूसरे वर्ष अगर समय अवधि निर्धारित नहीं होगी कि कोई व्यक्ति कब तक रहेगा तो ये फिर दिक्कत आती है कि कौन किस सदस्य को निकाला जाएगा। तो उसी के लिए बात करी जा रही कि लॉटरी के आधार पर सदस्यों को सेवानिवृत्त किया जाए। इसके अलावा इस अधिनियम द्वारा राष्ट्रपति को राज्यसभा के सदस्यों की सेवानिवृत्ति के आदेश को शासित करने वाले उपबंध बनाने वाले का अधिकार भी दिया गया। ये सारा काम इसमें किया गया। अब देखते हैं Lok Sabha की अवधि। तो अगर आप इससे पूछा जाए कि राज्यसभा के सदस्य अपने पद पर कब तक बने रहते हैं तो आप बेझिझक आंसर लगाएंगे छह वर्ष तक। राज्यसभा से थोड़ा अलग है ये। Lok Sabha में क्या है, ये निरंतर जारी रहने वाली संस्था है। इसका मतलब ये एक स्थायी संस्था, निरंतर रहने वाली संस्था सॉरी नहीं है। तो ये, ये स्थायी नहीं है, ये अस्थायी संस्था है। क्यों? क्योंकि जब तक मंत्रिपरिषद विश्वास मत में रहती है तभी तक सत्ता में रहती है, उसके बाद मंत्रिपरिषद की सलाह से ही राष्ट्रपति इसको विघटित कर सकता है। सामान्य तौर पर इसकी अवधि आम चुनाव के बाद हुई पहली बैठक से, जब पहली बैठक होती है, ये भी कई बार पूछा जाता है कि कब तक, कितने टाइम में पाँच साल माने जाएंगे, तो पहली बैठक से पाँच साल के लिए हो जाती है। इसके बाद यह खुद विघटित हो जाती है। पाँच साल के बाद तो यह स्वतः विघटित हो जाएगी, लेकिन राष्ट्रपति को पाँच साल से पहले किसी भी समय इसे विघटित करने का अधिकार दिया गया है। इसके खिलाफ न्यायालय में कोई चुनौती भी नहीं दी जा सकती। हालांकि राष्ट्रपति इसे विघटित करने के लिए किससे सलाह लेगा? मंत्रिपरिषद से। मैंने पिछले वीडियो में पूरा बताया हुआ है। इसके अलावा Lok Sabha की अवधि आपात की स्थिति में देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एक वर्ष में एक वर्ष के लिए बढ़ाई जा सकती है, एक बार में केवल एक ही वर्ष के लिए। लेकिन इसका विस्तार किसी भी दशा में आपातकाल खत्म होने के बाद छह महीने की अवधि से अधिक नहीं हो सकता है। ये वो एरियाज हैं जहां से UPSC अच्छे से क्वेश्चन बना के पूछ सकता है और आपको समझने की बहुत ज़्यादा यहाँ से आवश्यकता है। अब देखिए इसमें क्या कह रहे हैं, संसद की सदस्यता, किस बिहाफ पे आप संसद के सदस्य बन सकते हैं, तो योग्यताओं की बात करी जा रही है। देखते हैं, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए। अब भारत का नागरिक जन्म से हो या फिर उसने नागरिकता ग्रहण की हो। अब देखें, उसे इस उद्देश्य के लिए चुनाव आयोग द्वारा अधिकृत किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी होगी। देखिए किससे बात कर रहे हैं कि चुनाव आयोग के द्वारा अधिकृत कोई व्यक्ति होगा, वह भारत उसके सामने समझ सौगंध लेगा या शपथ लेगा कि संविधान के प्रति सच्ची आस्था और निष्ठा रखेगा, वह भारत की संप्रभुता और अखंडता को अक्षुण्ण रखेगा, मतलब उनको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा।
उसे राज्यसभा में स्थान के लिए कम से कम 30 वर्ष का हो, आयु का होना और Lok Sabha में स्थान के लिए कम से कम 25 वर्ष की आयु का होना चाहिए। देखिए मैंने आपको बताया अभी कि बस आप एक चीज़ याद रख लीजिए, राज्यसभा अगर अपर हाउस है और Lok Sabha लोअर हाउस है तो आप याद रखिएगा अपर में ज़्यादा उम्र चाहिए और लोअर में कम चाहिए। बाकी आपकी मर्जी, आप कौन सी ट्रिक बना के इसको याद रखते हैं। मेरी समझ से ये ट्रिक बहुत ही आसान है तो आप इसे याद रख सकते हैं। उसके पास ऐसी अन्य योग्यताएं होनी चाहिए जो संसद द्वारा मांगी गई हो। जितनी भी योग्यताएं संसद बोलेगा उसके द्वारा वो योग्यताएं उनके पास होनी चाहिए। जनप्रतिनिधि अधिनियम, इसमें भी कुछ योग्यताएं निर्धारित की गई हैं। उस व्यक्ति को राज्य या संघ राज्य क्षेत्र के उस निर्वाचन क्षेत्र का पंजीकृत मतदाता होना चाहिए। जहां से वो निर्वाचन या जहां से वो चुनाव लड़ रहा है या कुछ है तो वहां पर उसका पंजीकृत होना आवश्यक है मतदाता लिस्ट में। यह Lok Sabha एवं राज्यसभा दोनों के निर्वाचन के लिए अनिवार्य है। वर्ष 2003 में सरकार ने राज्यसभा के निर्वाचन के लिए यह बाध्यता समाप्त कर दी। देखिए बात कर रहे हैं कि राज्यसभा के निर्वाचन के लिए ये जो थी बाध्यता समाप्त कर दी गई। बाद में वर्ष 2006 में उच्चतम न्यायालय ने भी सरकार के इस निर्णय को वैध ठहरा दिया गया। मतलब कि ये जो वैधता थी कि निर्वा पंजीकृत मतदाता होना चाहिए निर्वाचन क्षेत्र से, उसके लिए वैधता समाप्त कर दी गई। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान रखना होगा। यदि कोई व्यक्ति आरक्षित सीट पर चुनाव लड़ना चाहता है, जैसे कि हमें पता है कि जो आरक्षित सीटें होती हैं उन पर अगर वो चुनाव लड़ना चाहता है तो उसे किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों में अनुसूचित जाति जनजाति का सदस्य होना चाहिए। लेकिन हालांकि क्या है कि ये क्या अनुसूचित जाति या जनजाति के सदस्य उन सीटों पर भी चुनाव लड़ लेते हैं जो उनके लिए आरक्षित नहीं है। मतलब ये सामान्य सीट पर भी चुनाव चुनाव लड़ सकते हैं और आरक्षित सीट पर भी ये चुनाव लड़ सकते हैं। अब देखते हैं क्या-क्या योग्यताएं हैं। संविधान में अगर जो योग्यताएं, यो, इनको योग्यताएं क्या बोलेंगे, निर्भरताएं, इनमें है कि कोई व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं बन सकता है अगर उसके पास ये चीजें हैं तो। वह भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन कोई लाभ का पद धारण करता है। जैसे कि कोई सार्वजनिक उपक्रम है, अगर उसमें सरकार की कोई हिस्सेदारी है लगभग 25% या उससे अधिक, तो वो ऐसे पद को लाभ का पद माना जाएगा। लेकिन संसद द्वारा तय कोई मंत्री है या पद है, इन पदों को छोड़कर ये पद लाभ के पद पर नहीं माने जाते हैं। यदि वह विकृत चित्त है और न्यायालय ने ऐसी घोषणा की, अगर उसे कह दिया गया है कि ये मानसिक विकृत है, मतलब इसकी जो सोचने समझने की क्षमता है वो ठीक नहीं है, तो ऐसे व्यक्ति को अगर न्यायालय द्वारा स्पेशली कह दिया गया है तो वो व्यक्ति संसद का सदस्य बनने लायक नहीं होगा। और क्या होगा, अगर वह घोषित दिवालिया है तो भी नहीं होगा। यदि वह भारत का नागरिक नहीं है तो तो पॉसिबल ही नहीं है, या उसने किसी विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित कर ली है, या किसी विदेशी राज्य के प्रति अपनी निष्ठा को स्वीकार किए हुए। कोई व्यक्ति है, उसने विदेशी नागरिकता ले ली है और अपनी स्वेच्छा से किसी और देश के प्रति उसका लगाव है या उन्हीं के लिए वो फेवर करता है चीज़ों को, तो क्या है, ऐसे व्यक्ति भी संसद के सदस्य बनने के लिए सक्षम नहीं होंगे। यदि वह संसद द्वारा बनाई गई किसी विधि द्वारा निर्हत कर दिया जाता है, अगर वो अयोग्य करार कर दिया जाता है संसद के द्वारा बनाई गई किसी भी विधि के द्वारा, तो भी वो वहां पर संसद के सदस्य बनने के लायक नहीं होंगे। संसद ने जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 में भी कुछ अन्य निर्धारिताएं घोषित की थी। अब क्या क्या निर्धारित की थी? वह चुनावी अपराध या चुनाव में भ्रष्ट आचरण के तहत दोषी करार न किया गया हो। चुनाव के दौरान कई तरीके के भ्रष्टाचार के आरोप लगते रहते हैं, लेकिन उनमें दोषी ना पाया गया हो, उसे किसी अपराध में दो वर्ष या उससे अधिक की सजा ना हुई हो, परंतु प्रतिबंधात्मक निषेध विधि के अंतर्गत वह किसी व्यक्ति का बंदीकरण नहीं होगा। वह निर्धारित समय के अंदर चुनावी खर्च का ब्यौरा देने में असफल रहा हो। मतलब किसी भी तरीके की जो संसद ने योग्यताएं मांगी हैं, अगर उनको नहीं पालन करता है तो वो सदस्य इसका सदस्य बनने के लिए नहीं होगा। उसे सरकारी ठेका, काम या सेवाओं में कोई दिलचस्पी ना हो तो फिर क्या फायदा। संसद का जो सदस्य बनने जा रहा है, जनरली वो सरकारी काम को आगे बढ़ाने के लिए ही आता है और जनता के काम करने के लिए। अगर उसे इन सब सेवाओं में कोई दिलचस्पी नहीं है, किसी तरीके की वो सेवा नहीं करना चाहता, तो फिर क्या फ़ायदा। वह निगम के लाभ के पद या निदेशक या प्रबंधक निदेशक के पद पर नहीं होना चाहिए जिसमें सरकार की 25% हिस्सा हो। उसे भ्रष्टाचार या निष्ठाहीन होने के कारण सरकारी सेवाओं से बर्खास्त ना किया गया हो। मतलब व्यक्ति की आप देख रहे हैं सार्वजनिक छवि भी अच्छी होनी चाहिए, कार्य करने का स्तर भी अच्छा होना चाहिए। हमारे constitution में सारे तरीके का बताया गया है, लेकिन रियल में हम सभी जानते हैं किस तरीके के कई बार नेता चुनकर आ जाते हैं जो जनता को तो बहुत पीछे छोड़ चुके होते हैं, वो सिर्फ नेता ही बन के रह जाते हैं। उसे विभिन्न समूहों में शत्रुता बढ़ाने या रिश्वतखोरी के लिए दंडित ना किया गया हो। ये सब लाइनें constitution में लिखने के लिए लिखी गई हैं। आज इन्हें पालन तो करना मुझे नहीं लगता कि कोई भी कमी परसेंट कर नेता करते होंगे। ये मेरी अपनी पर्सनल राय है, ज़रूरी नहीं कि सभी लोग इस चीज़ को मानते हों, लेकिन अगर जो लिखा गया है constitution में अगर उसका सही से उसे फॉलो किया जाए तो हमारा संविधान बहुत ही बेहतरीन संविधान है। इनमें छुआछूत, दहेज व सती जैसे सामाजिक अपराधों का प्रसार और संलिप्त ना पाया गया हो। कितने नेता, कितने आ, कई बार आता है न्यूज़ चैनल में या मीडिया में या न्यूज़ में कि आ, रेप से लेके हर चीज़ में लिप्त होते हैं, फिर भी वो नेता बने हुए हैं, उनके पद को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, संसद के सदस्य भी हैं, बहुत सारे ऐसे हैं, मैं किसी के नाम नहीं लूँगी। कई बार ऐसा देखा गया है, पिछली सरकारें हों या अभी की सरकार हो, लेकिन इन चीज़ों के बारे में भी constitution में कितना पहले से सोच के कितनी सही चीज़ें लिखी गई।
लेकिन फिर भी आज सब कुछ ऐसा ही चलता है। किसी सदस्य में उपरोक्त निर्भरताओं संबंधी प्रश्न पर राष्ट्रपति का फैसला ही अंतिम होगा। हालांकि राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग से राय लेकर उसी के तहत कार्य करेगा या उसी के तहत उसे कार्य करना चाहिए। तो ये पूरा वीडियो था जो मैंने आपको बताया कि संसद के जो सदस्य हैं उनके लिए क्या-क्या योग्यताएं होना आवश्यक है और क्या-क्या योग्यताएं अगर उनके अंदर नहीं होंगी तो वो संसद के सदस्य बनने के लायक नहीं है। उनकी पदावधि, Lok Sabha की, rajya sabha की जितने महत्वपूर्ण फैक्ट इससे बन सकते थे वो मैंने सभी डिस्कस किए हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Like कर दें, Share कर दें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं आप हमेशा हमसे जुड़े रहें। प्लीज़ वीडियो को दो से तीन मिनट अवश्य देखें, तभी आप जज कर पाएंगे। तो अगले वीडियो में फिर मिलेंगे दोस्तों, बाय बाय, नमस्कार।